हेलो एवरीवन, बिहार का litti chokha की रेसिपी बहुत डिमांड में है Zayka Ka Tadka पे, और इसीलिए आज हम आपके लिए लाए हैं litti chokha एंड चटनी की recipe with this lovely mom है संगीता कोठारी जी, जो बिहार खगड़िया रीजन से हैं, राइट। तो वो आज हमें दिखा रही हैं वो Zayka Ka Tadka की काफ़ी सारी वीडियो रेसिपीज देख भी चुकी हैं। So it's a pleasure to be here, और आज हम उनसे सीखेंगे कि आप बिहार की litti chokha चटनी ऑथेंटिक रेसिपी कैसे बनाते हैं। अगर आपको ये रेसिपी अच्छी लगे तो लाइक शेयर करना मत भूलिएगा। उन्होंने सारी तैयारी यहाँ कर रखी है। अभी हम सबसे पहले litti का आटा लगा रहे हैं।
आटा लगाएंगे। तो ये हो गई 10 litti का आटा।
ये नॉर्मल गेहूं का आटा हमने लिया है, 2 कप लिया है या 2 कटोरी आप ले लीजिए, बड़ी कटोरी।
हाँ, नॉर्मल गेहूं का आटा। हाँ, इसमें नमक स्वाद अनुसार, मीन्स 3/4 स्पून मंगरेला, काला जीरा।
अच्छा, ये क्या, इसको Kalonji भी बोलते हैं?
हाँ, Kalonji, काला जीरा, मंगरेला।
अच्छा, काला जीरा, तो मंगरेल इसको बिहार में बोलते हैं।
हाँ हाँ, मंगरेला बिहार में। तो ये अजवाइन।
हाँ, 3/4 टीस्पून हमने लिए है।
हाँ, मोहन के लिए तेल।
तो इसमें कोई स्पेशल तेल लेना है हमें?
नहीं, रिफाइंड तेल।
अच्छा, नॉर्मल जो भी आपका तेल, वेजिटेबल ऑयल है।
हाँ हाँ हाँ, जो भी हो। हाँ।
सो छोटी, I think 2 छोटे चम्मच हमने यहाँ पे तेल लिया है।
हाँ,
सो अब इसका आटा हम लगा रहे हैं। litti chokha बहुत ही प्रसिद्ध है ऑल ओवर the वर्ल्ड में, बिहार में तो I think Sangeeta जी बहुत बार बनता है, राइट?
बहुत ज़्यादा बिहार में। हाँ,
मतलब it's a staple diet. Bihar में आप जाएंगे litti chokha सबसे पहले आता है,
ये हर जगह मिलेगा, और कुछ मिले या नहीं मिले, litti chokha आपको हर जगह,
हर जगह मिलेगा। हाँ, हर litti chokha है।
हर जगह, जहाँ कुछ नहीं है वहाँ litti chokha जरूर मिलेगा, क्योंकि चोखा भी इसमें बहुत तरह का बनता है। आप जिस तरह का बैगन का, आलू का, टमाटर का, परवल का, जो बनाना चाहें, जो बनाना चाहें।
जो बनाना चाहें हम बना सकते हैं।
हाँ
तो अब हम आटा लगा रहे हैं यहाँ पे। तो इसमें हमें आटा मीडियम कंसिस्टेंसी का लगाएंगे, रोटी जैसे ही आटा।
रोटी जैसे, नॉर्मल रोटी जैसे।
अच्छा,
हाँ हाँ, नॉर्मल।
सो देखिए अब हमारा आटा लग चुका है यहाँ पे।
अब हम बनाते हैं मसाला litti भरने का।
अच्छा, litti में भरने का मसाला बना रहे हैं।
ठीक है ना, मसाला।
ओके,
हाँ, सत्तू इसमें।
सत्तू का आटा, तो ये तो कंपलसरी है।
हाँ, सत्तू का आटा, ये बिहार का हाँ, इसके बिना नहीं बनेगा, ये बिहार का स्पेशल है।
हाँ, अच्छा, 1 कटोरी हमने, हाँ, बारीक कटी हुई प्याज हम इसमें ऐड करेंगे।
6, हाँ, 8 ले लिया। हाँ, एकदम बारीक कटी हुई। हाँ।
ऑलमोस्ट 3 टेबलस्पून हमने प्याज ऐड करी है।
लहसुन, अदरक, कच्ची मिर्ची 2 टेबल स्पून, थोड़ी धनिया की पत्ती। ये हो गया लेमन जूस,
अच्छा,
ये दे दिया मैंने 4 चम्मच नमक।
नमक, ओके, स्वाद अनुसार हमने आपको डालना है।
हाँ, नमक। ये हो गया भुना हुआ जीरा,
ये भी 1 टीस्पून हमने डाला है ऑलमोस्ट।
हाँ
मसाले की क्वांटिटी आप अपने टेस्ट के हिसाब से चेंज कर सकते हैं।
हाँ, टेस्ट के हिसाब से। हाँ। ये हो गया काला नमक। ये कलौंजी इसमें भी डलेगी।
अच्छा, कलौंजी तो I think mandatory है litti में।
हाँ हाँ, थोड़ी सी अजवाइन, गरम मसाला,
अच्छा। सो अब हम इसमें क्या डाल रहे हैं?
सरसों तेल। हाँ, ये भी ज़रूरी है एकदम।
सरसों का तेल, और सरसों का ही तेल होना चाहिए।
हाँ, 2 चम्मच
तो इसमें ऑलमोस्ट हम 2 चम्मच सरसों का तेल डालेंगे।
लाल मिर्ची पाउडर।
सो ये क्या बना रहे हैं अब हम?
ये घुगनी चना, चना लाल वाले जो चने होते हैं,
घुगनी। अच्छा, तो litti chokha के संग घुगनी भी बनती है।
चना। हाँ,
तो ये पूरी बिहारी प्लेट बना रहे हैं।
पूरी bihari प्लेट।
<laughs> बिहार की फेमस thali का पूरा हम आपको दिखा रहे हैं सारी की सारी रेसिपीज।
इसके लिए सरसों तेल डाल दिया।
ये भी सरसों के तेल में ही बनेगा।
हाँ, ये भी litti भी सरसों के तेल में बनेगी, तभी वो टेस्ट आएगा।
अच्छा, litti भी सरसों के तेल में। सो बिहार में और कौन कौन सी रेसिपीज बहुत फेमस है संगीता जी, मैं जानना चाहूँगी ये, क्योंकि मैंने litti chokha का नाम सुना है और बैंगन का भरता।
वहाँ की कचरी पकौड़ी टाइप की होती है, चने की दाल की बनती है।
हाँ हाँ। ओह अच्छा
एक sattu ki poori बनती है, उसका भी ऐसे ही मसाला, हाँ, और ऐसे ही आटा।
अच्छा, मसाला होता है। तो ये अभी हम क्या कर रहे हैं?
ये हम litti का इसके बना लेते हैं आटा के।
रोल्स बना रहे हैं, litti इससे बनेगी।
हाँ।
जो दिखता है वही बनता है Zayka का तड़का पे।
चलिए बनता है। हमारा तेल गरम हो गया है।
तो देखिए क्या डाला है अभी हमने।
ये जीरा, ये तेजपत्ता,
हाँ हाँ,
अब इसमें डालेंगे प्याज।
5 चम्मच हमने प्याज डाली है।
प्याज, हाँ।
सरसों की तेल की खुशबू आ रही है एकदम।
और अब इसमें डालेंगे ये जो कूट के रखे थे लहसुन अदरक मिर्ची, वो 2 चम्मच।
हाँ अच्छा,
और ये भून रहा है तब तक।
तब तक हम litti का कर रहे हैं।
हाँ, litti का लेते हैं।
तो ये तो litti होगी, इसमें हमने इसके रोल बना के हाथ से आपने इसको प्रेस करके मसाला भर के अभी हम इसको राउंड राउंड कर रहे हैं।
हाँ हाँ हाँ, अब ये ऐसे करेंगे।
अच्छा
आप इसको राउंड में भी रख सकते हैं, वैसे भी रख सकते हैं।
अच्छा, तो देखिए यहाँ पे वापस से हम एक और बार आपको दिखा देते हैं। हाथ से उसको बड़ा करके बीच में मसाला जो हमने बनाया उसको भर के एंड then उसको अंदर प्रेस करके हम उसके सारे राउंड्स को कलेक्ट करके उसको अब हम जैसे परांठे को हम करते हैं।
हाँ हाँ, बस वैसे।
तो अब यहाँ पे हम बना रहे हैं घुगनी।
हाँ, बस आलू और टमाटर का के लिए ये चोखा बनाएंगे।
तो चोखा किस चीज़ का बनाएंगे हम?
तो उसके लिए एक टमाटर को वो कर रही हूँ आग पे।
उसके लिए क्या कर रहे हैं हम? हाथ में आप सरसों का तेल ले रहे हैं।
हाँ, इसको टमाटर को तेल लगा लिया।
अच्छा, तेल लगाना पड़ेगा ऐसे।
अब ये, हाँ,
ओ, इससे क्या होता है?
टमाटर पक जाएगी अच्छे से।
अच्छा, ये तो मैंने पहली बार ही देखा है कि गैस पे अब हमने उसमें सरसों का तेल पूरा अच्छे से लगा के उसको गैस पे रख दिया है।
चलिए इसमें डाल दी टमाटर 2 चम्मच इसमें।
वो देखिए टमाटर वहाँ पे सिक रहा है।
हाँ,
और ये टमाटर किसमें यूज होगा?
ये आलू के साथ चोखा में।
अच्छा, तो ये हमने कितने बॉइल्ड आलू लिए हैं इसमें?
अभी आलू का ये 4 आलू, हाँ बॉईल करके मैश किए हुए हैं।
ये बॉईल करे हुए हैं।
तो अब इसका चोखा बनाएंगे। 2 चम्मच प्याज,
बिहार की मोस्ट फेमस रेसिपी litti chokha की रेसिपी चल रही है ओनली ऑन जायका का तड़का। जो दिखता है वही बनता है। ये हमने धनिया पत्ती डाली है, ओके।
धनिया पत्ती थोड़ी सी।
और यहाँ पे हमारा टमाटर भी ये अच्छे से रोस्ट होना चाहिए।
हाँ, रोस्ट होना।
ये देखिए टमाटर यहाँ पे रोस्ट हो रहा है, वहाँ पे घुगनी बन रही है। पूरी बिहार की थाली हम आपको दिखा रहे हैं यहाँ पे। बैंगन का भरता तो मैंने सुना था कि बैंगन को रोस्ट करके करते हैं, टमाटर की रोस्टिंग मैं पहली बार देख रही हूँ।
हाँ नहीं, ये टमाटर की एक बिहार में चटनी बनती है, बहुत टेस्टी, ऐसी
अच्छा, वो भी ऐसे ही बनती है। अच्छा,
बहुत टेस्टी
अगर आप बिहार से हैं तो हमें ज़रूर बताइएगा कि आपको litti chokha कितना पसंद है।
एकदम। चलिए अब चोखा में मसाला डाल लें। तब तक ये टमाटर हो जाएगी ठंडी।
अच्छा,
काला नमक, ये वाइट नमक, टेस्ट के साथ।
ये क्या डाला है? सॉल्ट और नींबू का चम्मच।
हाँ, थोड़ा नींबू का जूस बस।
और वहाँ पे देखिए हमारा टमाटर, कैसे पता चलेगा कि हो गया है? पूरा सिक जाए जब, जैसे आप बैंगन का हो जाता है।
ये छिलका, हाँ छिलका, हाँ वैसे ही सेम वैसे ही।
अब इसको छीलना है हमें।
थोड़ा ठंडा हो गया। ये भी हो गया। इसमें मसाला डाल देते हैं, हल्दी,
हल्दी,
धनिया पाउडर ये है 2 चम्मच, ये गरम मसाला आधा चम्मच। और तीखा वगैरह आप अपने टेस्ट के हिसाब से बना सकते हैं।
ओके।
किसी को ज़्यादा तीखा चाहिए, जैसे कि बिहार में ज़्यादा तीखा चलता है,
अच्छा,
तो वहाँ ज़्यादा तीखा, मतलब जितना तीखा।
पूरी मसालेदार खुशबू आ रही है घुगनी की, सारे मसाले सिक रहे हैं, बहुत ही टेस्टी खुशबू है। अब हम इसमें पानी डाल रहे हैं, थोड़ा सा, ज़रा सा पानी डाला है।
हाँ हाँ, थोड़ा सा
अब ये क्या है?
ये चना
ये काला चना है। तो देखिए चने हमने डाल दिए। आप अगर चने सोक करना भूल गए हैं,
हम लोगों ने भिगा दी, उसके अंदर फिर एक एल्युमिनियम की स्पून डाल दी।
स्पून डाल दें।
हाँ
अगर हम भिगोना भूल जाएं तो एल्यूमिनियम की स्पून अगर डाल देंगे।
हाँ, तो गर्म पानी में चना भिगो करके उसमें एल्युमिनियम की स्पून हो कुछ भी हो वो डाल दो।
और कितनी सीटी लेनी है?
8।
8 से 10 सीटी लेनी है।
हाँ
देखिए यही मज़ा आता है मॉम्स के संग करने में, क्योंकि उधर अलग अलग आपको टिप्स मिलते हैं। तो अगर आप चने सोक करना भूल जाएं तो एल्यूमिनियम की स्पून भी डाल सकते हैं, ये मुझे आज पता चला। That's a very lovely tip. ये इन्होंने आज करा है संगीता जी ने। सो अभी हम यहाँ पे टमाटर छील रहे हैं।
हाँ,
तो ये तो संडेज को बनता होगा I think litti chokha.
नहीं, हमारे यहाँ तो जैसे कि अभी बारिश का मौसम है, वही 2 बजे मन में आया कि चलो लिट्टी चना खाना है, बस फटाफट चना गर्म पानी में भिंगाओ, फटाफट बनाओ।
हाँ हाँ,
मतलब ये सोचने के बाद 1 घंटा लगता है, भले चना हो।
फटाफट बनाओ।
कभी कितनी बार शाम में 5 बजे ऐसे मन में आ गया नहीं आज तो लिट्टी चना ही खाना है, तो चलो खाओ।
हाँ, सो ये देखिए अब हम इसमें टमाटर कद्दूकस करके डाल रहे हैं। सो सरसों के तेल में अब हम litti को, अच्छा इसको फ्राई करते हैं litti को।
हाँ, फ्राई ये सेकने वाली भी बनती है, तंदूर ओवन पे आप सेक भी सकते हैं तंदूर।
अच्छा, तंदूर अवन पे, तो उसके लिए क्या करना होगा हमें?
हाँ हाँ, बस यही वाला तंदूर ओवन है, गैस पे गर्म करके और उसमें रख दीजिए।
हाँ हाँ, कितने मिनट में सिक जाती है?
ये 20 से 25 मिनट।
20 से 25। और इसको हमें पलटते रहना है।
हाँ, पलटते रहना है, तो वो भी बन सकते हैं।
अच्छा, तो आप फ्राई भी कर सकते हैं, आप उसको गैस तंदूर, हाँ,
हाँ, दोनों कर सकते हैं। कि किसी को होता है कि भाई वो नहीं खाना है तो आप उसको वैसे कर सकते हैं।
जैसे हम baati को भी बना लेते हैं।
हाँ, baati बस एज ए baati.
हाँ,
चलिए चना बन गया है, अब इसको।
ओके। चना घुगनी चाट हमारा रेडी है।
हाँ
5 मिनट हमने इसको फास्ट गैस पे बॉईल होने दिया है।
हाँ,
ये तो बहुत ही टेम्पटिंग लग रही है एकदम litti एक, और बारिश के मौसम में I can अंडरस्टैंड एकदम,
बहुत। हाँ, बारिश के मौसम का है ही ये बारिश के मौसम का है।
हाँ, बहुत टेस्टी लगेगा गर्मा गर्म घुगनी चाट। litti यहाँ पे बन चुकी है, जो आप गैस तंदूर अवन पे भी बना सकते हैं। और ये हमारा चोखा चल रहा है। सो इसको मिक्स कर लिया है हमने टमाटर ग्रेट करके।
हाँ,
सो ये देखिए, ये हमें स्लो फ्लेम पे ही सेकना है।
चलिए ये हो गई है। हाँ, स्लो फ्लेम पे, हाँ बस, क्योंकि सरसों तेल एक बार फुल हीट करके फिर गैस बंद कर दो, ठंडा हो जाएगा, उसके बाद फिर गर्म कीजिए, अच्छा बनेगा।
अच्छा अच्छा अच्छा, तो ये टिप है कि सरसों का तेल पहले फुल गरम कर दो, फिर उसको ठंडा करो।
हाँ, कोई भी चीज़ अगर फ्राई करनी हो, हाँ कोई भी चीज़ फ्राई करनी हो तो पहले एक बार फुल हीट कर लो, गैस बंद कर दो, ठंडा हो जाएगा, फिर इसको गर्म करो, तो सरसों तेल की स्मेल भी नहीं आती है।
हाँ, अच्छा, हाँ
और तो ऐसे क्या होता है कि सरसों तेल में आप कोई भी चीज़ ज़्यादा हीट में एक बार में डालो तो वो तेल उफनता है, तो वो फिर नॉर्मल हो जाता है।
हाँ हाँ, घुगनी हो चुकी है, ये हमने सर्व कर दिया है।
हाँ, घुगनी।
हमारी वहाँ पे litti भी देखिए गर्मा गर्म सिक रही है। 5 से 10 मिनट के बीच में लगेंगे litti को अच्छे से सिकने में, राइट संगीता जी?
हाँ,
ये अभी हमने धनिया से इसको गार्निश कर दिया है और ये हमारा चोखा बन गया।
गार्निश। चोखा बन गया। हाँ,
बस वो टमाटर ग्रेट करके उसको अच्छे से मिक्स करा, इसको गार्निश कर दिया, तो हमारा चोखा रेडी है, चना घुगनी हमारा रेडी है और वहाँ पे litti भी रेडी हो चुकी है। बारिश के सीज़न में तो no doubt litti will be a big hit. गर्मा गर्म काले चने की घुगनी के संग और चोखे के संग ये बहुत ही टेस्टी लगेगी। तो चटनी में हम क्या क्या डालेंगे?
ये राई सरसों लाल वाली बनारसी सरसों, अब इसके अंदर दही।
ओके, सो सरसों में हमने दही डाला, बनारसी सरसों में।
हम्म हम्म ये मैंने डाला है।
सो ये चटनी लिट्टी चोखे के संग बहुत अच्छी चलती है।
हाँ हाँ हाँ, मीन्स इतने सरसों में ये 1 कप दही डल जाएगा।
हाँ,
अब इसमें लहसुन 4-5,
अच्छा।
अदरक 1 इंच टुकड़ा, कच्ची मिर्ची 1 चम्मच सत्तू।
सत्तू का आटा। ये भी चटनी मैंने पहली बार ही सुनी है। ये बिहार की स्पेशल चटनी है,
ये आप ये आलू पराठा के साथ, sattu paratha के साथ, किसी भी पराठा के साथ खाइए, बहुत अच्छी लगेगी।
खाइए और बहुत अच्छी लगेगी।
चलिए अब चटनी पीस लें। अब इसमें 1 चम्मच नींबू का रस, नमक टेस्ट के हिसाब से, और थोड़ा काला नमक,
thali. काला नमक, तो ये आप स्वाद अनुसार डाल सकते हैं।
बस। हाँ, ये हो गई चटनी।
जो दिखता है वही बनता है Zayka का तड़का में, क्योंकि देखिए हम आपको unedited videos as it is लेके आए हैं आपके सामने, कोई एडिटिंग नहीं है इस वीडियो में। और बिहार की पूरी की पूरी थाली आपके लिए रेडी है। यहाँ litti से लेके आलू प्याज टमाटर का चोखा, घुगनी काले चने की, बॉइल्ड काले चने की और सरसों की चटनी के संग विद this lovely mom है संगीता कोठारी जी, बिहार के खगड़िया रीजन से हैं वो, और वो उन्होंने शेयर करी हमारे संग। Big thanks to her for this such a simple and delicious one of the most famous recipe of Bihar के संग। आप लोगों को अच्छी लगे, अगर अच्छी लगे तो लाइक शेयर और सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। Bye bye everyone, I hope you will have a lovely time eating this. Looks amazing. Thank you so much Sangeeta ji.
Thank you.